Hello everyone, welcome back to online study zone. आज की इस वीडियो में बात करेंगे सेट नंबर 11 के बारे में, और ये हमारा Current Affairs का जो सीरीज चल रहा है जनवरी 2021 से लेकर के अब तक के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम्स ओरिएंटेड, वो हम लोग कवर करते हैं। तो डेली बेसिस पे आपको 20 क्वेश्चंस कराए जाते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, साथ ही साथ हम लोग रिवीजन्स भी करेंगे और Static Gk भी देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इसके बारे में बता दूं, online study zone premier league करके हमारे एप्लीकेशंस पे काफ़ी अच्छी ऑफर चल रहा है, जिसमें फुल कोर्सेज आपको मिल जाएगा। बिहार एसआई का जो फुल कोर्सेज है, जिसमें 200 plus hand writing topic notes दिए गए, साथ साथ 6000 प्लस एमसीक्यू आपको दिया जा रहा है, और उसी के साथ साथ Current Affairs का पूरा सीरीज आपको दिया जाएगा। जनवरी 2021 से लेकर के नवंबर 2021 तक सारे क्वेश्चंस आपको कराए जाएंगे। और ये जो ऑफर आपका चल रहा है 19 से लेकर के 30 सितंबर तक चल रहा है, जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ 249 में ये कोर्सेज आपको मिल जाएगी 1 ईयर की वैलिडिटी के साथ। तो अगर आप ज्वाइन होना चाहते हैं तो आज इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, जा करके ज्वाइन हो सकते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, सबसे पहले हम बात करेंगे प्रीवियस जो क्वेश्चन आपको कराया गया था उसको रिविजन्स कर लेंगे। कार्बी आंगलोंग विद्रोही समूह ने केंद्र सरकार के साथ ऐतिहासिक समझौते पर हस्ताक्षर किया। यह विद्रोही समूह मुख्य रूप से किस राज्य से संबंधित है? असम से संबंधित है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हाल ही में इंडियन कोस्ट गार्ड को विग्रह समर्पित किया। विग्रह क्या है? गश्ती जहाज़ है। 17 सितंबर को हैदराबाद मुक्ति दिवस मनाया गया। हैदराबाद रियासत का भारतीय संघ में विलय किस वर्ष हुआ था? 1948 में हुआ था। तो जल्दी से कमेंट्स करके बताइएगा कि हैदराबाद रियासत को जब भारतीय संघ में मिलाया गया था तो कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था। तो कमेंट्स करके राइट आंसर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगला पॉइंट ये था कि हाल ही में संपन्न हुए टोक्यो ओलंपिक 2020 के संदर्भ में एक क्वेश्चन दिया गया था कथन के फॉर्म में। तो यहाँ पे देखिए तीनों कथन मैंने रखा है। यह ओलंपिक खेलों का 32वां संस्करण था। पदक तालिका में संयुक्त राज्य अमेरिका सबसे टॉप पे, सेकंड पे चाइना है और थर्ड पे जापान है। ठीक है, और टोक्यो ओलंपिक 2020 का आधिकारिक मोटो क्या था? United by emotion. India की रैंकिंग क्या थी ये आपको कमेंट्स करना है। ठीक है, इंडिया की रैंकिंग आपको बताया गया था, कमेंट्स कीजिएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगला पॉइंट्स क्या कह रहा है। नेक्स्ट वन ये था कि निम्नलिखित में से किसे प्रतिष्ठित महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से नवाजा गया? 2021 मिला है आशा भोसले जी को। निम्नलिखित में से किस राज्य ने मिशन निर्यातक बनो शुरू किया है? तो राजस्थान के द्वारा मिशन निर्यातक बनो शुरू किया गया। जुलाई 2021 में कॉर्पेट का 36वां संस्करण भारत और किसके बीच हुआ? इंडोनेशिया के बीच। भारत और इंडोनेशिया के बीच कॉर्पेट का 36वां संस्करण हुआ। अगला पॉइंट्स क्या है, निम्नलिखित में से किसे लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2021 दिया गया? तो ये पुरस्कार हाल ही में दिया गया साइरस पूनावाला को, साइरस पूनावाला को। अगला पॉइंट्स नेक्स्ट वन ये कि निम्नलिखित में से किसने प्रतिष्ठित Will Eisner comedy industry award जीता है, जिसे कॉमिक्स की दुनिया के बराबर ऑस्कर माना जाता है?
आनंद राधाकृष्णन। इसरो नासा संयुक्त मिशन निसार उपग्रह को कब लॉन्च किया जाएगा? निसार उपग्रह को 2023 में, जनवरी 2023 में लॉन्च करने की बात की गई है। अगला पॉइंट्स, निम्नलिखित में से कौन सा देश जी ट्वेंटी सांस्कृतिक मंत्रियों की बैठक की मेज़बानी करेगा? तो ये जी ट्वेंटी की मेज़बानी इटली ने किया है। मुस्लिम महिला अधिकार दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? मुस्लिम महिला अधिकार दिवस प्रत्येक वर्ष एक अगस्त को मनाया जाता है। निम्नलिखित में से किससे या फिर किसने नए लेखा महानियंत्रक के रूप में कार्यभार संभाला है? दीपक दास। ठीक है, दीपक दास इन्होंने। मार्सेल जैकब्स ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में पुरुषों की 100 मीटर में स्वर्ण पदक जीता। वह किस देश से? इटली से संबंध रखते हैं। अलेक्जेंडर ज़्वेरेव का संबंध किससे? ये टेनिस प्लेयर हैं और इनका संबंध जर्मनी से हो जाता है। अगला पॉइंट देखिए, बताइए कि कौन सा शहर, कौन सा शहर कोविड नाइन्टीन के खिलाफ हंड्रेड प्रतिशत टीकाकरण करने वाला पहला भारतीय शहर बना? भुवनेश्वर। मिन ओंग हीलिंग बताइए कि किस देश के अंतरिम प्रधानमंत्री के रूप में पदभार संभाला है? म्यांमार। म्यांमार यहाँ पे करेक्ट होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपका पीछे का जो क्वेश्चन था प्रीवियस डे का वो रिवीजन हो गया होगा अच्छे तरीके से और आपको अच्छे तरीके से याद भी हो गया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। अब बात करते हैं ट्वेंटी एम सी क्यू के बारे में, जो कि आज का हमारा इंपॉर्टेंट बीस क्वेश्चन है और बताइएगा कितना आप स्कोर कर पाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन ये कि हाल ही में इथेनॉल संवर्धन नीति लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? भारत का पहला राज्य बना है बिहार। बिहार करेक्ट आंसर है। बिहार से संबंधित एक दो क्वेश्चन और भी हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। जैसे कि आपको बताया गया था कि पटना में राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र बनाया जा रहा है और एक आपको याद रखना है एथेनॉल संवर्धन नीति जो कि पटना बिहार में, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न क्या है, भारत में सबसे बड़ी रिक्लाइनिंग, रिक्लाइनिंग का मतलब हुआ लेटा हुआ बुद्ध। ठीक है, रिक्लाइनिंग, रिक्लाइनिंग बुद्ध की प्रतिमा को कहाँ स्थापित किया गया? तो ये बोध गया में, बिहार के बोधगया जो कि गया में पड़ता है। अगला पॉइंट्स कि भारत की पहली सरकार द्वारा संचालित पशु एम्बुलेंस नेटवर्क शुरू करने की निम्नलिखित में से कौन से राज्य ने घोषणा की है? पशु एम्बुलेंस नेटवर्क, तो यहाँ पे करेक्ट होगा आंध्र प्रदेश। बी को ठीक करेंगे, आंध्र प्रदेश जानवरों के लिए भारत का पहला सरकार द्वारा संचालित एम्बुलेंस नेटवर्क स्थापित करने का निर्णय लिया गया आंध्र प्रदेश के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अगला प्रश्न बनता है कि व्यास सम्मान 2020 निम्नलिखित में से किसे प्रदान किया गया? तो ये शरद पगारे को प्रदान किया गया। मैं आपको बता दूं कि शरद पगारे को के के बिरला फाउंडेशन की तरफ से ये दिया गया। 2010 में इनकी एक उपन्यास आया था पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी। ठीक है, पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी के लिए इनको ये व्यास सम्मान 2020 दिया गया। अगला पॉइंट्स, केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने भगत सिंह, आ, शहीद भगत सिंह स्मारक का उद्घाटन कहाँ पर किया?
शहीद भगत सिंह स्मारक का उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया। ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, नई दिल्ली में, ठीक है, इसको याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट्स कि हाल ही में केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने कहाँ से ग्राम उजाला योजना की शुरुआत की है। सबसे पहले बात करते हैं कि ये ग्राम उजाला योजना क्या, तो ध्यान दीजिएगा, ग्राम उजाला योजना कह सकते हैं कि गाँवों में सस्ती दर पर उच्च गुणवत्ता के लिए जो कि एलईडी बल्ब उपलब्ध कराने के लिए ये योजना स्टार्ट की गई, ग्राम उजाला योजना। एलईडी का फुल फॉर्म क्या होता, क्या आप कमेंट्स करके बता सकते हैं? तो अगर आप बता सकते हैं तो वीडियो को रोकिए और कमेंट्स करके बताइए, अदरवाइज़ मैं आपको बताएंगा हूँ। तो देखिए एलईडी का फुल फॉर्म हम कह सकते हैं लाइट इमिटिंग डायोड, ठीक है, लाइट इमिटिंग डायोड। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, वाराणसी, ठीक है, वाराणसी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगला पॉइंट्स, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी किलिमंजारो पर हाल ही में किन भारतीय पर्वतारोहियों ने 24 घंटे रुककर रिकॉर्ड बनाया? 24 घंटे रुक करके रिकॉर्ड बनाया रोहतास खिलेरी एवं अनु यादव, ऑप्शन ए, रोहतास खिलेरी एवं अनु यादव, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए ताकि आपको इसी तरह की रोजाना न्यू वीडियोस मिलती रहे। अगला पॉइंट्स, हाल ही में देश के किस पूर्व महान्यायवादी का निधन हो गया? किस महान्यायवादी का निधन हो गया? तो हम यहाँ पे कह सकते हैं करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, सोलो सोराबाजी, ठीक है, सोली सोराबाजी का हाल ही में निधन हो गया और इनकी निधन कह सकते हैं इक्यानवे वर्ष की आयु में हाल ही में हो गया, तो ध्यान रखिएगा। बात अगर हम यहाँ पे महान्यायवादी की करें तो आर्टिकल 76 में इसके बारे में उल्लेख किया गया, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पर ये अपना पद धारण करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और अनुच्छेद 76 में होने के कारण कह सकते हैं ये एक प्रकार का संवैधानिक पद है, तो ये भी याद रखना है। बहुचर्चित टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 किस देश में होगा? टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 किस देश में होगा? तो ये अक्टूबर मंथ में भारत में ही होने वाला है, इसलिए ऑप्शन हम डी को याद रखेंगे, भारत। नासा के उन्नीस सौ उनहत्तर के कौन से मिशन के अंतरिक्ष यात्री माइकल कॉलिंस का 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया? माइकल कॉलिंस, तो ये काफ़ी में चर्चा में है। माइकल कॉलिंस अपोलो 11 जो चंद्रयान ये मिशन था, चंद्रमा मिशन था, जो कि 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चंद्रमा पर पहुंचा था, उसमें 3 यात्री थे। आपको पता होगा चंद्रमा पर सबसे पहले कदम रखने वाले नील आर्मस्ट्रांग, उनके साथ एल्ड्रिन थे। तो ये नील आर्मस्ट्रांग और एल्ड्रिन दोनों ने चंद्रमा के कदम पर, चंद्रमा पर कदम रखा था, लेकिन यहाँ पे माइकल कॉलिंस ने चंद्रयान जो था उसी में ये थे, तो ये ध्यान रखना है, उसी मिशन के ये उसी मिशन से संबंधित थे, तो यहाँ पे इनका निधन हो गया 90 वर्ष की आयु में, तो याद रखिएगा। अगला पॉइंट्स कह रहा है कि नाव के द्वारा 70 दिन में अटलांटिक महासागर पार करने वाली दुनिया की सबसे युवा महिला कौन बनी है?
सत्तर दिन में अटलांटिक महासागर को पार करने वाली सबसे युवा महिला यानी सबसे कम उम्र की महिला बन चुकी हैं अटलांटिक ओशियन को पार करने वाली। ये ब्रिटेन की हैं, इनका नाम हो जाता है जै जैस्मिन हैरिसन, ठीक है, जैस्मिन हैरिसन, ऑप्शन बी। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट होगा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन है कि लितानी नदी और कारून झील जो कि हाल ही में खबरों में थी, किस देश में स्थित है? लितानी नदी और कारून झील हाल ही में चर्चा में था, ये लेबनान में स्थित है। लेबनान की राजधानी क्या होता है, ये भी आपको याद रखना है। लेबनान की राजधानी बेरूत होता है। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न होगा। विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एच टेन एन थ्री एक प्रकार का फ्लू है जो किससे संबंधित है? एच टेन एन थ्री इसका संबंध हो जाता है ऑप्शन ए मुर्गी से। Right answer will be option A मुर्गी। नीति आयोग के S D G, S D G क्या है, मतलब हम कह सकते हैं S D G sustainable development goal 2020-21 index जो जारी किया गया था नीति आयोग के द्वारा, सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा है? सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला राज्य की सूची हम लोग बिहार को रख सकते हैं। और बिहार से ऊपर में दो क्वेश्चन आपको बताया गया था, जैसे पटना में राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र बनेगा, साथ ही साथ एथेनॉल संवर्धन नीति लागू करने वाला राज्य बना बिहार। और यहाँ पे हम कह सकते हैं कि सतत विकास जो लक्ष्य है इसको सबसे खराब प्रदर्शन बिहार ने किया, सबसे अच्छा प्रदर्शन केरल का रहा, तो ये भी याद रखेंगे। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए अगला पॉइंट ये कह रहा है कि ओंकेश्वर बांध किस वर्ष तक फ्लोटिंग सौर ऊर्जा सौर परियोजना के तहत बिजली उत्पादन शुरू करेगा? ओंकेश्वर मध्य प्रदेश में पड़ता है। फ्लोटिंग सौर परियोजना के तहत बिजली उत्पादन करना जो ऐसा लक्ष्य माना गया दो हज़ार बाईस तेईस, ऑप्शन बी। सरकार ने किस वर्ष तक पेट्रोल के साथ 20 प्रतिशत एथेनॉल सम्मिश्रण का लक्ष्य रखा है? पेट्रोल के साथ 20 प्रतिशत एथेनॉल सम्मिश्रण का लक्ष्य रखा है 2025 तक, ऑप्शन सी 2025 तक। किस राज्य में मकर विल्लू को मकर विलु को वार्षिक त्यौहार मनाया गया? मकर विलु को वार्षिक त्यौहार मनाया गया किस राज्य में? तो यहाँ पे कह सकते हैं ऑप्शन डी होगा केरल में, ध्यान रखिएगा केरल में। अमित शाह ने किस राज्य में रैपिड एक्शन फोर्स की स्थापना की है? रैपिड एक्शन फोर्स की स्थापना की है कहाँ पे? Karnataka. A will be right answer, Karnataka. अगला पॉइंट्स, वीडियो आप लोगों को कैसा लग रहा है नीचे कमेंट्स करके जरूर बताइएगा फ्रेंड्स, ताकि हम लोग इसमें जो भी सुधार हो, जो भी कमियां हो उसको कर सकें। नेक्स्ट वन है कि किस राज्य में तैंतालीसवां कोक बोरोक दिवस मनाया गया? कोक बोरोक दिवस क्या होता है, सबसे पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए कोक बोरोक जो होता है त्रिपुरा की मूल भाषा है। कोक का मतलब होता है भाषा और बोरोक का मतलब होता है लोग, ठीक है, लोग होता है। और हम यहाँ पे जानते हैं त्रिपुरा जो है, त्रिपुरा के सत्तर से पचहत्तर प्रतिशत हिस्से में ये भाषा अभी भी बोली जाती है कोक बोरोक, और ये मनाया गया फोर्टी थ्रीवा कोक बोरोक दिवस त्रिपुरा में। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स कि आप लोगों ने ट्वेंटी एम सी क्यू में से काफ़ी अच्छी स्कोरिंग कर ली होगी। जो भी आपका स्कोर रहा नीचे कमेंट्स करके बता दीजिएगा। चलिए अब बात करते हैं Static Gk के बारे में। तो कुछ इंपॉर्टेंट कलेक्शन मैंने यहाँ पे किया। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी?
आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने किया था 1875, ये आपको याद रखना है। और दयानंद सरस्वती जी का मूल नाम क्या था? मूल शंकर। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? ध्यान दीजिएगा यहाँ पे प्रश्न में मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कन्याकुमारी। और सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस में रहता है कि भारत की दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, तो वहाँ पे आपको इंदिरा पॉइंट टिक करना जो कि ग्रेट निकोबार में स्थित है। ठीक है, भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? भारत के पहले गवर्नर जनरल थे विलियम बेंटिंक। विलियम बेंटिंक जो कि 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा बनाए गए थे। बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत के गवर्नर जनरल में तब्दील कर दिया गया 1833 के चार्टर अधिनियम के द्वारा। पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तो पोंगल जनवरी के माह में मनाया जाता है, तमिलनाडु का एक काफ़ी अच्छा मकर संक्रांति के माह में मनाया जाता है, तो इसको याद रखेंगे। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ था? तो ये 1919 में हुआ अमृतसर में, सभी लोगों को पता होगा। उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस छोड़ो के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। और उन्नीस सौ उनचालीस में इन्होंने कौन सी अध्यक्षता कर रहे थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो त्रिपुरी अधिवेशन था उसी की अध्यक्षता ये कर रहे थे। 1938 और उन्नीस सौ उनचालीस दोनों ने ही इन्होंने लगातार अध्यक्षता की थी। 1938 को हरिपुरा अधिवेशन और उन्नीस सौ उनचालीस का त्रिपुरी अधिवेशन, लेकिन त्रिपुरी में ही इन्होंने इस्तीफा दे दिया था और इस्तीफा देने के पश्चात फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। ठीक है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? राजा राम मोहन राय। ब्रह्म समाज की स्थापना इन्होंने 1828 में किया था, जबकि आत्मीय सभा की स्थापना 1835 में किया था, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, राजा राम मोहन राय में जो राजा शब्द आप देख रहे हैं इसको अकबर द्वितीय ने दिया था, ये प्रश्न अक्सर पूछा जाता है। राजा राम मोहन राय की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि बांग्ला भाषा में इनकी लिखी गई थी, संवाद कौमुदी 1881 में, संवाद कौमुदी। चलिए इतने सारे प्रश्न क्लियर होते हैं, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट देखिए, दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का नाम क्या? लाल बहादुर शास्त्री, बहादुर लोग ही विजय होते हैं, विजय घाट याद रखिएगा। महा महाभारत के रचयिता कौन है? महाभारत के रचयिता महर्षि वेदव्यास, ये हाल ही में प्रश्न पूछा गया था। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, देखिए प्रारूप समिति जो था भीमराव, यहाँ पे कह सकते हैं इसके अध्यक्ष थे भीमराव अंबेडकर, लेकिन बी एन बी एन राव द्वारा तैयार मूल पाठ पर विचार करने के लिए डॉक्टर भीमराव की अध्यक्षता में इसका गठन 29 अगस्त 1947, यानी प्रारूप समिति का जो गठन किया गया था 19, यहाँ पे डेट का आपको याद रखना है, डेट मैं आपको बता दूं 29 अगस्त उन्नीस सौ कितना के सैंतालीस में, ठीक है, 1947 में का गठन किया गया था। और इसमें टोटल 6 सदस्य थे और एक अध्यक्ष थे। टोटल यहाँ पे कह सकते हैं 7 सदस्य थे, 7 लोग थे, जिसमें 6 सदस्य और एक अध्यक्ष, अध्यक्ष के रूप में भीमराव अंबेडकर थे। और उन 6 सदस्यों के नाम अगर हम यहाँ पे छोटे से पॉइंट्स में डिस्कस करना चाहें तो गोपाल स्वामी अयंगर, के एम मुंशी, अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर कह सकते हैं, सैयद मोहम्मद सादुल्ला कह सकते हैं, बी एल मित्रा। लेकिन बी एल मित्रा के स्थान पर बाद में माधवराव आ चुके थे, एन माधवराव। डी पी खेतान थे, डी पी खेतान की मृत्यु होने के बाद टे कह सकते हैं टी कृष्णमाचारी आ गए थे। तो बस ये छोटे से पॉइंट आपको याद रखना है। अगला पॉइंट है कि विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया था? 8 मई को। विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई, यानी इसकी स्थापना 1863 में हुआ था हेनरी ड्यूनेंट के द्वारा, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो रेड क्रॉस का मुख्यालय जिनेवा में पड़ता है। तो देखिए इस वीडियो में हम लोगों ने जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो कवर कर लिया। उम्मीद करता हूँ कि डेफिनेटली आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो कैसी लगी ये आप नीचे कमेंट्स करके बताइए। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और, और क्या, बस नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। चलिए तब तक के लिए thanks for watching, have a good day.